नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि gabaride nt tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, gabaride nt tablet को कैसे लेना चाहिए और gabaride nt tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि gabaride nt tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। गैबराइड एनटी एक ब्रांड नेम है। gabaride nt tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। gabaride nt tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन गाबापेंटिन 400 mg और नोरट्रिप्टिलीन 10 mg होता है। gabaride nt tablet का उपयोग न्यूरोपैथिक दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। न्यूरोपैथिक दर्द का मतलब होता है नसों में दर्द होना। शरीर के हाथों, पैरों, कमर या शरीर के किसी भी अन्य हिस्से में नसों का दर्द हो सकता है। न्यूरोपैथिक दर्द होने पर बहुत तेज दर्द होना, जलन होना, सुइयां चुभने जैसी संवेदना होना, त्वचा का सुन्न पड़ जाना और बिजली के करंट की तरह झटके के साथ दर्द होना आदि लक्षण न्यूरोपैथिक दर्द होने पर हो सकते हैं। डायबिटीज होने पर, शराब का अधिक सेवन करने पर, शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने पर, शरीर में कमजोरी होने पर और रीढ़ की हड्डी से संबंधित कोई समस्या होने पर न्यूरोपैथिक दर्द होने का जोखिम अधिक हो जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में gabaride nt tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में gabaride nt tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे नींद अधिक आना, सिर चकराना, वजन बढ़ना, शरीर में थकान होना, मुंह में सूखापन होना, दिल की धड़कन तेज होना, कब्ज होना, आंखों में धुंधलापन होना, ब्लड प्रेशर कम होना और शरीर की गतिविधियों को नियंत्रण करने में परेशानी होना आदि side effects gabaride nt tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि gabaride nt tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। gabaride nt tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर gabaride nt tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। gabaride nt tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
अब हम डिस्कस करेंगे कि gabaride एनटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। gabaride एनटी टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि gabaride एनटी टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। इसलिए gabaride एनटी टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। gabaride एनटी टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग और ऐसी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि gabaride एनटी टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए gabaride एनटी टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को gabaride एनटी टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका gabaride एनटी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।